Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ अपना Smoothening का experience शेयर करूंगी। मुझे Smoothening करवाए वन ईयर हो चुका है, पूरा एक साल हो चुका है। तो आज मैं अपने आपके साथ अपना ऑनेस्ट experience शेयर करूंगी कि मुझे मेरे बालों पर क्या फ़र्क पड़ा है, क्या साइड इफ़ेक्ट्स मुझे देखने को मिले हैं, मेरे बाल कैसे रहे हैं। एक पूरा साल हो चुका है, एक साल से भी ज़्यादा हो चुका है। तो गाइज़, एक साल पहले मैंने करवाई है Smoothening, एक साल से भी ज़्यादा चौदह महीने हो गए हैं मुझे Smoothening करवाए हुए। और आप मेरे बाल देख सकते हैं कि मेरे बाल अभी भी मतलब कि काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। इसका कारण ये है कि मैंने अपने बालों की बहुत अच्छी केयर की है, पूरा साल मैंने अपने बालों की अच्छी केयर की है। मेरे बालों में ना तो शाइनिंग कम हुई है और ना ही मेरे बालों की लेंथ कम हुई है। Smoothening करवाने से मेरे बाल और भी ज़्यादा लंबे हो गए हैं, बाल मेरे पतले हुए हैं, बट पतले तो हो ही जाते हैं क्योंकि बालों को Straight किया जाता है तो पतले तो हो हो ही जाते हैं। बट इसके अलावा मैंने अपने बालों की अच्छी केयर की है। अगर आप अपने बालों को लंबे Time तक Straight रखना चाहते हैं तो आप जो कुछ मैंने किया है, जो जैसे मैंने अपने बालों की केयर की है वैसे आप भी अपने बालों की केयर कीजिए। स्प्लिट एंड्स की मुझे प्रॉब्लम नहीं हुई है। तो मैं आज आपके साथ शेयर करूँगी कि मैंने कौन सी चीज़ें अपने बालों पर यूज़ की हैं, क्या क्या मैंने किया है जिससे कि मेरे बाल काफ़ी हद तक ठीक रहे हैं। कई लोगों को मैंने देखा है कि उनके बाल बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं, बट मेरे बाल इतने ख़राब नहीं हुए हैं। तो बिल्कुल क्लोज़ से आप मेरे फ्रंट के बाल भी देख सकते हैं कि अभी फ्रंट के बाल भी मेरे बिल्कुल ठीक है। चौदह महीने हो चुके हैं मुझे Smoothening करवाए हुए। तो गाइज़, अब वन ईयर के वन ईयर हो चुका है मेरे बालों को, बालों में Smoothening करवाए हुए। तो अब मैं अपने बालों पर पॉनीटेल भी कर लेती हूँ। सिर्फ फोर्टी एट आवर्स हमें ज़्यादा प्रिकॉशंस लेने पड़ते हैं या हद से हद वन वीक तक कि हमें पॉनीटेल नहीं करनी है, ब्रेड नहीं बनानी है। अगर उन दिनों में आप अपने बालों की अच्छी केयर कर लेंगे ना तो आपके बालों में कभी भी बेंट नहीं पड़ेगा। आप चाहे सारा दिन पॉनीटेल करके रखें। मैं सारा दिन पॉनीटेल करके रखती हूँ, ब्रेड बना कर रखती हूँ, यहाँ तक कि ऑयलिंग करके मैं जूड़ा भी कर लेती हूँ। बट जब मैं हेयर वॉश करती हूँ तो मेरे बाल बिल्कुल पहले की तरह बिल्कुल स्मूथ Straight हो जाते हैं। तो देखिए, मैंने जूड़ा किया हुआ था, सिर्फ वीडियो बनाने के लिए मैंने जूड़ा ओपन किया है। तो आप मेरे बाल देख सकते हैं कि मेरे बालों पर कोई भी किसी भी तरह का नुकसान नहीं हुआ है। Smoothening करवाने के कुछ दिन बाद अगर बालों की अच्छी केयर कर लोगे ना तो आपके बाल कम से कम नहीं तो दो साल तक बिल्कुल Straight रहेंगे।
अब मैं सारा सारा दिन भी पॉनीटेल करके रख लेती हूँ, मेरे बालों में कोई भी बैंड नहीं पड़ता है। इसके अलावा मैं ब्रेड भी बना लेती हूँ। तो गाइज़ अगर आपने Smoothening करवाई है ना तो कम से कम एक हफ़्ते के लिए आपको अपने बालों को बिल्कुल ओपन रखना है। अच्छे वाले प्रोडक्ट का यूज़ करना है। मैट्रिक्स के प्रोडक्ट आप यूज़ कर सकते हैं, बायोलाज, लॉरियल, ये सब प्रोडक्ट आप यूज़ कर सकते हैं। सीरम का आपको ज़रूर यूज़ करना है। इसके अलावा ऑयलिंग भी आपको करनी है। मैंने कम से कम पंद्रह या बीस दिनों के बाद मैंने ऑयलिंग करनी शुरू कर दी थी। मस्टर्ड ऑयल मैंने लगाना शुरू कर दिया था। मेरे बालों पर किसी भी तरह का कोई भी नुकसान नहीं हुआ। आप एक साल पहले की वीडियो निकाल कर देख लीजिए जब मैंने Smoothening करवाई है, और उसके बाद आप आज की वीडियो देखिए, पूरे चौदह महीने हो चुके हैं मुझे Smoothening करवाए हुए। अब मैं ब्रेड भी बना कर रखती हूँ, सारा सारा दिन ब्रेड बना कर रखती हूँ, ऑयलिंग करके रखती हूँ। मस्टर्ड ऑयल आप यूज़ कर सकते हैं, आंवला ऑयल, कोकोनट ऑयल, जो ऑयल आपको अच्छा लगता है, जो आप यूज़ करते हैं वो ऑयल यूज़ कीजिए। स्क्रंचीज़ का यूज़ कीजिए, टाइट वाले मोटे वाले रबड़ बैंड यूज़ मत कीजिए, उससे आपके बालों में बैंड पड़ेगा। तो मैं स्क्रंचीज़ का यूज़ करती हूँ, इससे बालों में बिल्कुल भी बैंड नहीं पड़ता है। बैंड अगर पड़ना हो ना, वो स्टार्टिंग में ही पड़ जाता है। उस अगर स्टार्टिंग में अच्छी केयर बालों की की होगी तो आपके बालों को कुछ भी नहीं होगा। तो आप मेरे बालों की लेंथ भी देख सकते हैं, Smoothening करवाने के बाद मेरे बालों की लेंथ इंक्रीज़ हुई है। तो गाइज़ मैं बालों पर ऑयलिंग ज़रूर करती हूँ, हफ्ते में एक बार मैं अपने बालों पर ऑयलिंग करती हूँ। मैं ऑयलिंग करके ही रखती हूँ। स्मूथ Smoothening का शौक़ ना मुझे शुरू शुरू में था कुछ महीनों तक, उसके बाद तो मैंने ऑयलिंग करनी स्टार्ट कर दी है। मस्टर्ड ऑयल मैं अपने बालों पर लगाती हूँ, मसाज भी करती हूँ, ब्रेड भी बना कर रखती हूँ, जूड़ा भी करती हूँ। और जब मैं हेयर वॉश कर लेती हूँ तो मेरे बाल बिल्कुल पहले की तरह बिल्कुल Straight हो जाते हैं, सिल्की हो जाते हैं, शाइनी हो जाते हैं। सीरम का यूज़ मैं ज़रूर करती हूँ, सीरम को कभी भी स्किप मत कीजिए। सीरम लगाने से आपके बालों में बड़ी अच्छी शाइन आ जाती है। मास्क का यूज़ ज़रूर कीजिए, बायोलाज का आप मास्क ट्राई करके देखिए, बहुत ही अच्छा वाला मास्क है। अगर बालों की प्रॉपर केयर करोगे ना तो कम से कम दो ढाई साल तक तो आपके बालों को कुछ भी नहीं होगा। कई लोगों को मैंने देखा है कि उनके फ्रंट से बाल बिल्कुल ख़राब हो जाते हैं, बाल रफ़ हो जाते हैं, ड्राई हो जाते हैं, बालों की लेंथ कम हो जाती है, हेयर फॉल बहुत ज़्यादा होता है। मेरे साथ ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई है। इस सभी चीज़ों से अगर मुझे हेयर फॉल नहीं हुआ तो उसका कारण यही है कि मैंने बहुत अच्छी अपने बालों की केयर की है। ऑयलिंग ज़रूर कीजिए। ये देखिए मैंने ऑयलिंग करने के बाद उसी टाइम ब्रेड बनाकर रखी है। कई लोगों का सोचना है कि Smoothening करवाने के बाद ऑयलिंग अगर करेंगे ना तो हमारे बाल बिल्कुल ख़राब हो जाएंगे। तो गाइस ऐसा कुछ भी नहीं होता। अगर आपने Smoothening करवाई है तो आप ऑयलिंग ज़रूर कीजिए। अगर हम अपने बालों पर ऑयल नहीं लगाएंगे तो हमारे बाल बहुत ज़्यादा वीक हो जाएंगे, बहुत कमज़ोर हो जाएंगे, जिससे हमें हेयर फॉल हो सकता है। इसीलिए आप ऑयलिंग ज़रूर कीजिए, अच्छे वाले प्रोफेशनल प्रोडक्ट का यूज़ कीजिए, सीरम का यूज़ कीजिए, मास्क का यूज़ कीजिए।
और अगर आपने Smoothening करवाई है तो स्टार्टिंग के डेज़ में अपनी बालों की अच्छी केयर कीजिए तो आपके बालों बाल लंबे टाइम तक बिल्कुल स्ट्रेट रहेंगे। मैं अपना वन ईयर experience आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो गाइज़ आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलिए गाइज़ अब मैं आपको मिलूँगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you, bye.